आप देख रहे हैं The Fact Flash news, मैं हूं मनोज शर्मा। आज बात करेंगे बाबा रामदेव के उस विवादित बयान की जिसको लेकर IndianMedicalAssociation ने बाबा रामदेव को कानूनी नोटिस भेज दिया है। बाबा रामदेव ने एक कार्यक्रम के दौरान मंच से ये इस तरह के बयान किया है कि IMA नाराज हो गया है। बाबा रामदेव ने एलोपेथी पद्धति पर सवाल उठा दिए, उनकी जो दवाइयां हैं वो फेल हो गई हैं, इस तरह के उनके बयान थे। इससे पहले भी जो बाबा रामदेव हैं वो एलोपेथी डॉक्टरों को कातिल तक बता चुके हैं। उनका कहना है कि जो इलाज के दौरान जो त्रुटियां सामने आ रही हैं उसकी वजह से मौतें ज़्यादा हो रही हैं। बाबा रामदेव ने यहाँ तक कहा है कि ऑक्सीजन ना मिलने की वजह कम है, ऑक्सीजन मिलने के बावजूद भी मरीज मर रहे हैं, इस तरह का भी उनका बयान है। उनका सीधा टारगेट एलोपेथी पद्धति थी और एलोपेथी प्रैक्टिस कर रहे वो जो डॉक्टर हैं वो उनका टारगेट था। बाबा रामदेव yogguru हैं, अंतर्राष्ट्रीय yogguru हैं। सबसे पहले जब उन्होंने योग शुरू किया था तब उन्होंने सिर्फ योग का प्रचार किया था और उनका कहना था कि योग करने से बाहरी और अंतरीय शरीर की जो मजबूती होती है और उससे कोई भी रोग नहीं होता है। उसके बाद आप सब जानते हैं कि बाबा रामदेव ने सभी रोगों की दवाई भी बना दी है। इसी को लेकर भी काफ़ी चर्चा है कि जब योग से सारी, आ, सारे रोग मिट सकते हैं तो फिर बाबा रामदेव को दवाई बनाने की क्या ज़रूरत है। आए दिन बाबा रामदेव अपनी दवाइयों का प्रचार इस तरह से करते हैं कि उनकी दवाई सर्वश्रेष्ठ है। हो भी सकती है क्योंकि बाबा रामदेव सर्वश्रेष्ठ नहीं है, उनकी दवाई सर्वश्रेष्ठ नहीं है, मगर हमारा जो आयुर्वेद है वो सर्वश्रेष्ठ है और इसको कोई नकार नहीं सकता है। मगर आज के ज़माने में एलोपेथी पर भी सवाल नहीं उठाने चाहिए। एलोपेथी प्रैक्टिस कर रहे डॉक्टरों का कहना है कि जब बाबा रामदेव और बालकृष्ण जब बीमार हुए थे तो उन्होंने भी एलोपेथी का सहारा लिया था। आधुनिक ज़माने में एलोपेथी भी कारगर है और बाबा रामदेव ने उन्हीं की कार्य पद्धति पर सवाल उठा दिया है। बाबा रामदेव ने कोरोना काल में जिस तरह की दवाइयां दी जा रही हैं उन सारी दवाइयों को फेल बता दिया है। उन्होंने प्लाज्मा थेरेपी को भी फेल बता दिया है, रेमडेसिविर इंजेक्शन को भी फेल बता दिया है। बाबा रामदेव के फेल बताने के बाद सिर्फ ये दवाइयाँ फेल नहीं हुई है, हमारा स्वास्थ्य मंत्रालय फेल हो गया है और उसके जो मुखिया हैं हमारे स्वास्थ्य मंत्री वो भी कहीं ना कहीं फेल हुए हैं, क्योंकि ये सारी ही दवाई स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से ही दी जाती है। उनके गाइडलाइन के मुताबिक ही हम कोरोना का इलाज कर रहे हैं और डॉक्टरों से करवा रहे हैं। इस समय कोरोना का इलाज डॉक्टर अपने मन से नहीं कर रहे हैं, जो सरकार की गाइडलाइंस आ रही है उसके मुताबिक ही मरीजों को दवाई दी जा रही है।
कोरोना का जो रोग सामने आया है उसको लेकर कोई भी दवाई नहीं है और डॉक्टर रात दिन अपनी मेहनत कर रहे हैं, अपने हिसाब से इसे मरीजों को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं। बड़े से बड़े वैज्ञानिक इस कोरोना की लड़ाई में अपना योगदान दे रहे हैं और ऐसे में बाबा रामदेव ने उन सभी दवाइयों को फेल बता दिया है जो एलोपैथी पद्धति से दी जा रही है। बाबा रामदेव का यहाँ तक कहना है कि जिस तरह की दवाइयाँ दी जा रही हैं वो पद्धति ही गलत है और मरीजों की मौत होने की वजह एक ये भी है। इस पर IMA खूब नाराज हुआ है और उसने सबसे पहले बाबा रामदेव को एक कारण दर्शक नोटिस भेज दिया है, उन्हें बिना किसी शर्त माफी मांगने को कहा है। इस पत्र में IndianMedicalAssociation ने अपनी नाराजगी व्यक्त की है और उन्होंने कहा है कि बाबा रामदेव को बिना किसी शर्त पहले तो माफी मांगनी चाहिए। IMA ने यह भी कहा है कि इस कोरोना काल में 1200 से अधिक जो डॉक्टर्स हैं वो अपनी अ, अ, सेवा देते हुए अब मौत हो गई है। यानी वो जो डॉक्टर हैं जिनकी मौत हो गई है और आज भी देश में लाखों डॉक्टर और मेडिकल स्टाफ एलोपैथी पद्धति से लोगों का इलाज कर रहे हैं अपनी जान को जोखिम में डालकर। दूसरी ओर देखा जाए तो काफ़ी लोग स्वस्थ भी हुए हैं। यदि हमारे देश में कोरोना का जो प्रतिशत देखा जाए तो काफ़ी लोग स्वस्थ भी हुए हैं और ये सारे लोग इन्हीं डॉक्टरों की सेवा से स्वस्थ हुए हैं। बाबा रामदेव का ये जो बयान है ये एलोपैथी पद्धति पर सवाल उठाता है, उससे जुड़े डॉक्टरों पर सवाल उठाता है। साथ ही जैसे मैंने कहा कि ये डॉक्टर जिस गाइडलाइन पे काम कर रहे हैं उस गाइडलाइन को बनाने वाले पर भी सवाल खड़ा हो रहा है और उसके मुखिया हैं हमारे स्वास्थ्य मंत्री। अब स्वास्थ्य मंत्री बाबा रामदेव पर क्या एक्शन लेंगे वो तो आने वाला समय बताएगा, मगर बाबा रामदेव आज से बड़बोले नहीं हैं। उनके इसके पहले भी जो बयान आए हैं वो भी काफ़ी विवादित हैं और वो अपने बयान से मुकर जाने में भी काफ़ी माहिर हैं। ये वही बाबा रामदेव हैं जिन्होंने सबसे पहले अन्ना के साथ आंदोलन भी किया था। साथ ही 2014 के जब चुनाव आ रहे थे उसके पहले यूपीए सरकार को घेरने में भी इनकी अहम भूमिका थी। काले धन पर बाबा रामदेव ने एक लंबा चौड़ा एक आंदोलन चलाया था और बयान यहां तक दिया था कि काला धन इतनी संख्या में है कि उसे नोटों की गड्डी बना दी जाए तो धरती से चांद तक की दूरी तय की जा सकती है और उस दूरी से वापस पृथ्वी पर भी आया जा सकता है। इतनी बड़ी संख्या में काला धन है। मगर आज जब बाबा रामदेव से पूछा जाता है कि वो काला धन कहाँ है और क्यों नहीं आया तो बाबा रामदेव के पास उसकी कोई जवाब नहीं रहता है। पेट्रोल के दाम पर भी बाबा रामदेव ने काफ़ी बड़बोले बयान दिए हैं। उन्होंने कहा है कि 30 से 35 रुपए पेट्रोल हो सकता है।
यदि सरकार बदल जाए तो। सरकार बदल गई है मगर पेट्रोल के दाम कम नहीं हुए हैं। हम सरकार पर कोई सवाल नहीं उठा रहे हैं, मगर सरकार से बाहर रहकर भी BABA RAMDEV का ऐसा कौन सा कैलकुलेशन था जिसकी वजह से वो इस तरह के बयान दे रहे थे। BABA RAMDEV योग अच्छा करवाते हैं और अंतर्राष्ट्रीय yogguru भी हैं, मगर आज जिस तरह से BABA RAMDEV एक के बाद एक बयान दे रहे हैं उससे साफ लगता है कि BABA RAMDEV योग से हटकर कुछ और ही कर रहे हैं। जाहिर जीवन में भी जब कोई बयान देने होते हैं तो BABA RAMDEV खुलकर बाहर आ जाते हैं और उनके विवाद, उनके जो बयान है उसको लेकर भी विवाद हो जाता है। आज BABA RAMDEV ने फिर ऐसी बात कह दी है और इससे एलोपेथी जो डॉक्टर्स हैं वो काफ़ी नाराज़ हैं। उनका कहना है कि BABA RAMDEV अपनी दवाई बेचने के लिए एलोपेथी को बदनाम कर रहे हैं।